सोनीपत में कार्यालय स्थित डीआरडीए हॉल में बजट बैठक आयोजित की गई। सोनीपत के विधायक सुरेंद्र पंवार ने बजट बैठक में हिस्सा लिया। विधायक सुरेंद्र पंवार ने नगर निगम सोनीपत की बजट वर्ष 2023-24 की बैठक में सोनीपत विधानसभा के लंबित विकास कार्यों के लिए बजट के प्रावधान करने की मांग की। एजेंडे में सबसे पहले नवनिर्वाचित senior deputy mayor Rajiv Saroha और डिप्टी मेयर मंजीत गहलावत को पद की शपथ लेने पर उन्हें बधाई दी गई। बजट बैठक में नगर निगम सोनीपत का बजट छह सौ सड़सठ दशमलव छह छह करोड़ रुपए पास किया गया है। विधायक सुरेंद्र पंवार ने कहा कि नगर निगम कमिश्नर को पत्र के माध्यम से पहले भी विकास कार्यों का जो सूची है सौंपी गई थी, लेकिन अभी तक विकास कार्यों की धरातल स्तर पर कोई कार्रवाई नहीं शुरू हुई है। इसके साथ ही उन्होंने पिछली हाउस की बैठक में स्वीकृत हुए कार्यों पर बोलते हुए कहा, सेक्टर 23 से ककरोई रोड तक सड़क का नामकरण संत राम नामदेव के नाम पर, मुरथल जीटी रोड से मुरथल अड्डा, सोनीपत तक सड़क का नामकरण महर्षि कश्यप मार्ग, महाराणा प्रताप चौक से बहालगढ़ तक सड़क का नाम स्वतंत्रता सेनानियों के नाम पर रखा जाए। मैलाना रोड पर सेक्टर 23 और कोर्ट कैंपस का जो चौक बनता है उसका नामकरण स्वामी दयानंद सरस्वती के नाम पर रखा जाए। उन्होंने कहा कि उक्त कार्य हाउस की बैठक में स्वीकृत हो चुके हैं, लेकिन अभी तक धरातल पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इसकी भी स्टेटस रिपोर्ट उन्हें दी जाए। विधायक सुरेंद्र पंवार ने कहा कि उनके द्वारा सौंपे गए विकास कार्यों की सूची से आम जन का भला होगा, इसलिए उक्त कार्यों के लिए बजट का विशेष रूप से प्रावधान हो ताकि शहरवासियों को सुविधाएं मिल सके।